नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। यूपी पीजीटी 2021 शिक्षा शास्त्र solved paper, जिसका एग्जाम 18/8/2021 को हुआ था। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, विनय भवन का संबंध है। तो विनय भवन का संबंध किससे है? टैगोर से है। दूसरा क्वेश्चन है इसमें, औसत मंद बुद्धि बच्चों की बुद्धि लब्धि होती है, इनकी होती है 35 से 50। क्वेश्चन नंबर 3 है, कौन सा भिन्न है इसमें? तो इसमें भिन्न है कौन सा? प्रतिदर्श। क्वेश्चन नंबर 4 है, जीव ही शिव है, यह किसका कथन है? तो यह कथन है आचार्य कल्याण मित्रानंद। इसमें कोई ऑप्शन नहीं दिया है और आयोग द्वारा ये क्वेश्चन जो है इसको गलत माना गया है। पांचवा नंबर देखिएगा, शैक्षिक समाजशास्त्र पुस्तक लिखी गई है। तो शैक्षिक समाजशास्त्र पुस्तक लिखी गई है किसके द्वारा? तो ये लिखे गई एफ ब्राउन के द्वारा। छठा नंबर क्वेश्चन है, नवोदय विद्यालय का मुख्य उद्देश्य है। तो नवोदय विद्यालय का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण प्रतिभाशाली छात्रों को। क्वेश्चन नंबर 7 है, निम्नलिखित कच्चे आंकड़ों का माध्यिका क्या होगा? यहां पर 7 नंबर होना चाहिए। 16, 14, 20, 26 या 24। इसमें आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, 20 इसमें होगा, यानी सभी को जोड़कर 5 का भाग दे दिया गया, इसमें 20 आएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 8 है, आगमन एवं निगमन विधि के प्रतिपादक हैं। तो इसके प्रतिपादक कौन है? तो इसके हैं फ्रांसिस बेकन। क्वेश्चन नंबर 9 है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा में विवेकानंद के योगदान को दर्शाता है? तो ये दर्शाता है मानव निर्माण के लिए शिक्षा। क्वेश्चन नंबर 10 है, राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद का अध्यक्ष कौन था? तो राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद का अध्यक्ष कौन था? तो श्रीमती हंसा मेहता। क्वेश्चन नंबर 11 है, सीखने के 3 मुख्य नियम प्रस्तुत किए गए थे। तो ये किए गए थे किसके द्वारा? तो थॉर्नडाइक ने। क्वेश्चन नंबर 12 है, व्यक्तित्व के सामाजिक संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? इसका प्रतिपादन किया गया था बांडुरा द्वारा। किसके द्वारा? बांडुरा। इनका पूरा नाम था अल्बर्ट बांडुरा।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा पद विश्लेषण से संबंधित नहीं है? तो वह है विश्वसनीयता गुणांक। क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्राचीन अनुबंधन और नैमित्य अनुबंधन के मध्य मूल अंतर है। तो इसका मूल अंतर है उद्दीपन का प्रस्तुतिकरण। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हंटर कमीशन कब गठित हुआ? तो हंटर कमीशन कब गठित हुआ था? फरवरी अठारह सौ बयासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से क्या शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ द्वारा प्रस्तावित नहीं किया गया था? तो ये नहीं किया गया था, जिसका नाम है शिक्षा का निजीकरण। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, आगरा विश्वविद्यालय है। तो आगरा विश्वविद्यालय जो है एक प्रकार का राज्य स्तरीय विश्वविद्यालय है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्रयोगों के माध्यम से पालाव ने पाया कि सीआर के लिए सीआर और यूसीएस का एक साथ कई बार घटित होना आवश्यक है। ऐसा न होने पर सीआर धीरे धीरे खत्म हो जाता है, इसे कहा जाता है। तो इसे क्या कहा जाता है ये पूछा जा रहा है इसमें। इसको जो कहा जाता है अनुबंधित प्रतिक्रिया का विलोप होना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, धर्म एक संस्था है क्योंकि क्योंकि यह लोगों यह लोगों को नैतिक तथा आध्यात्मिक शिक्षा प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर बीस है, व्यवहारवाद के सिद्धांत में किसका विश्वास है? ये है पावलाव का। किसका? पावलाव। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, किसने मनोविज्ञान किसने मनोविज्ञान को चेतना के स्तर का वर्णन और व्याख्या के रूप में परिभाषित किया? तो ये परिभाषित किया था विलियम जेम्स ने। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से किसे मनो ऊर्जा का भंडार कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ईड को। क्वेश्चन नंबर तेईस है, दर्शन की वह शाखा जो यथार्थ के मुद्दों से संबंधित है कहलाती है। क्या कहलाती है? तत्व मीमांसा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से कौन सा योगात्मक मूल्यांकन का उदाहरण है? तो इसमें जो है ये क्वेश्चन आयोग द्वारा गलत माना गया ये। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिएगा, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसने स्थापित की? ये किया गया था उंट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, छब्बीस और सत्ताईस क्वेश्चन इसमें मिस हुआ है। अट्ठाईस नंबर पर आते हैं, किसी राष्ट्र के लिए सर्वोच्च प्रतीक चिन्ह कौन सा है? तो वह है राष्ट्र ध्वज। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, किसने कहा था कि शिक्षा जनतंत्र की दाई है? तो ये कहा था जॉन बीडी ने। क्वेश्चन नंबर तीस है, किसने कहा कि ईश्वर दोनों कानून देने वाला है। तो ये कहा गया था किसके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 31 पर आते हैं, निम्न में से किस आवश्यकता को मास्लो ने नहीं सुझाया था? तो आवश्यकता थी आत्म अभिव्यक्ति की। क्वेश्चन नंबर 32 है, एमिड पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं रूसो। क्वेश्चन नंबर 33 है, विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? इसका प्रतिपादन किया था इरिक्सन ने। क्वेश्चन नंबर 34 है, एम एम पी आई का संबंध है, तो इसका संबंध किससे है? व्यक्तित्व से। क्वेश्चन नंबर 35 है, अधिगम स्थानांतरण में समान तत्वों के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? इसका प्रतिपादन किया गया था थॉर्नडाइक के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 36 है, कैटेल ने व्यक्तित्व के मापन के लिए कितने कारकों का प्रयोग किया था? 16 कारक का प्रयोग किया गया था। क्वेश्चन नंबर 37 है, वर्तमान में दूरस्थ शिक्षा प्रदान करने का सर्वोत्तम साधन है। इस समय अगर देखा है तो सभी है ये सर्वोत्तम साधन, इसको भी आयोग द्वारा गलत किया गया था क्वेश्चन, इन सभी को समान अंक इसमें मिला था। क्वेश्चन नंबर 38 है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड प्रारंभ किया गया था। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड प्रारंभ किया गया था प्रारंभिक शिक्षा में गुणात्मक सुधार हेतु। क्वेश्चन नंबर 39 है, वह अंक जिसकी पुनरावृत्ति किसी वितरण में सबसे अधिक बार होती है उसे कहते हैं, तो उसे कहा जाता है बहुलांक। क्वेश्चन नंबर 40 है, स्वतंत्रता अपनाने योग्य नहीं है यदि इसमें त्रुटि करने की स्वतंत्रता सम्मिलित नहीं है, जिसने कहा था, तो ये कहा गया था महात्मा गांधी। क्वेश्चन नंबर 41 है, अंग्रेजों के खिलाफ भारत का पहला सत्याग्रह आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था कहाँ पर? चंपारण बिहार से। क्वेश्चन नंबर 42 है, निम्नलिखित में से कौन सा अनाश्रित औसत है? तो वह है माध्यिका। क्वेश्चन नंबर 43 है, बेसिक टीचर प्रतिमान विकसित किया गया था, ये विकसित किया था रॉबर्ट ग्लेसर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 44 है, सृजनात्मक का जनक है, इसके हैं टोरांस ईपी। क्वेश्चन नंबर 45 है, जिस अधिगम में परिणामों के फलस्वरूप स्वैच्छिक व्यवहार सबल अथवा निर्बल हो जाता है वह है, तो वह है सक्रिय अनुक्रिया अनुबंधन। क्वेश्चन नंबर 46 है, प्राथमिक मानसिक योग्यताएं संबंधित है, तो प्राथमिक मानसिक योग्यताएं संबंधित है किससे? तो वह है थर्स्टन से।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, गुरुकुल पद्धति में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे कम प्रयोग में लाया जाता है या लाया जाता था? तो वो था प्रयोग। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? तो ये समर्थन करता है मुक्तयात्मक। क्वेश्चन नंबर उनचास है, विश्व भारती विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन हैं? तो इसके संस्थापक है रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन नंबर पचास है, उत्पादन पद्धति लोगों की संस्कृति का एकमात्र निर्धारक तत्व है, यह कथन किसका है? यह कथन है कार्ल मार्क्स का। किसका है? Karl Marx. Question number इक्यावन है, फ्लैश बल्ब स्मृति क्या है? तो यह है ऊपर के सभी, यानी यह का स्पष्ट स्मरण किया जा सके, जब दीर्घ समय तक याद किया जा सके, या प्रथम साक्ष्य स्मरण, सभी इसमें होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर बावन है, मापन का केंद्रीय मान कौन सा है? तो मापन का केंद्रीय मान माध्यिका होती है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के लिए मानक उनकी निम्नलिखित अवस्था में विकसित किए जाते हैं। ये विकसित किए जाते हैं मानवीकरण के समय। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्वसनीयता मापन की विधि है? तो वह है परीक्षण पुनः परीक्षण। क्वेश्चन नंबर पचपन है, साक्षर भारत अभियान कार्यक्रम का आरंभ कब हुआ? तो इसका आरंभ माना जाता है, यह कब हुआ था? आठ सितंबर 2009 को। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, शिक्षा मानव में अंतर्निहित पूर्णता का प्रकाशन है, किसका कथन है? तो ये कथन है स्वामी विवेकानंद का। क्वेश्चन नंबर संतावन है, रोर्शा का स्याही धब्बा परीक्षण एक उदाहरण है। यह उदाहरण है अभिव्यक्ति प्रविधि का। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, दो चरों के बीच सहबंध के गुणांक एक का प्रसार क्या होगा? इसका प्रसार हो जाएगा एक से एक प्लस एक। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, शिक्षा में कर्जन ने जोर दिया था। तो इसमें आपका ये आयोग द्वारा क्वेश्चन इसको गलत कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर साठ देखिएगा, आदर्शवाद का मुख्य जोर है, आदर्शवाद का मुख्य जोर है, तो ये है शिक्षा के उद्देश्यों पर। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा वायु के साथ साथ बच्चे की लंबाई तथा भार बढ़ते हैं कहलाती है, तो वह कहलाती है वृद्धि। क्वेश्चन नंबर बासठ है, भारतीय संविधान में छह से चौदह वर्ष की आयु के बालकों हेतु निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत लाया गया? तो ये लाया गया था अनुच्छेद है इक्कीस ए। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, टीएलसी का पूर्ण रूप क्या है? इसका पूर्ण रूप है total literacy campaign. Question number चौंसठ है, अन्य शर्तें यदि समान हो तो दो चरों के मध्य निम्नलिखित में से कौन सा सहसंबंध गुणांक सबसे कमजोर संबंध का संकेत होगा? तो वह है शून्य दशमलव एक एक। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, शिक्षण के एडवांस ऑर्गेनाइजर प्रतिमान विकसित किया गया था। ये विकसित किया गया था डेविड आसुबेल द्वारा। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, अधिगम के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। ये प्रस्तुत किया था थॉर्नडाइक ने। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, वासुदेव कुटुंबकम संदेश देता है। तो ये संदेश देता है अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना का। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, ऑन एजुकेशन पुस्तक लिखी गई। तो ये लिखी गई थी अरविंद द्वारा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, आर का संख्यात्मक मान कभी नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता एक से बड़ा। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, राज तरंगणी पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक है कल्हण। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, मनुष्यों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं के निर्धारक तत्वों का संबंध है। इसमें संबंध है आनुवंशिकता के कारकों तथा वातावरण के कारकों के बीच अन्योन्य क्रिया से। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, रिकंस्ट्रक्शन इन फिलॉसफी नामक पुस्तक किसने लिखी? ये पुस्तक लिखी गई थी डीवी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, केंद्र सरकार शिक्षा के क्षेत्र में कानून बना सकती है क्योंकि शिक्षा, क्योंकि शिक्षा क्या है, एक समवर्ती सूची में आता है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, दूरदर्शन का आविष्कार किसने किया? तो दूरदर्शन का आविष्कार किया था J L Baird. Question number पचहत्तर है, कोहलर, कोहलर ने विकसित किया। कोहलर ने क्या विकसित किया था? सूझ सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, किसने जोर दिया कि मानसिक रूप से मंद बच्चों के लिए विशेष आवासीय विद्यालय खोले जाए? ये जोर दिया था कोलबर्ग द्वारा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, सामान्य संभवता वितरण वक्र में माध्यिका में मध्यांक और बहुलक निश्चित रूप से रहते हैं, निश्चित रूप से रहते हैं मध्य बिंदु पर। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो ये है कहाँ पर? बिहार में। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, दूरवर्ती शिक्षार्थियों के शैक्षिक उपलब्धि में निम्नलिखित में कौन सा तत्व योगदान देता है? इसमें आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी तत्व जो है योगदान देता है। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, महात्मा गांधी को आदर्शवादी कह सकते हैं क्योंकि, क्योंकि वे मानते थे कि सत्य परम मूल्य है।
क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में किस वर्ष तक प्राथमिक शिक्षा को सर्वसुलभ बनाने की बात कही गई थी? ये कही गई थी उन्नीस सौ नब्बे में। क्वेश्चन नंबर बयासी है, सहसंबंध गुणांक की कोटि अंतर विधि का प्रतिपादन किसने किया था? इसका प्रतिपादन किया था स्पेयरमैन ने। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, क्रेस्मर द्वारा किए गए व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार है। इसका आधार है शारीरिक गठन। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की पूर्ण सक्रियात्मक अवस्था है। ये अवस्था है दो से सात वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर पचासी है, शिक्षण व्यवहार सिद्धांत किसने दिया था? इसको भी आयोग द्वारा आंसर गलत माना गया है, रिजेक्ट किया गया क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर छियासी देखिएगा, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई थी। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में। बीस का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन। क्वेश्चन नंबर सतासी, राष्ट्रीय महिला शिक्षा समिति का गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ अंठावन में। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, कोलबर्ग के द्वारा नैतिक विकास की कितनी अवस्थाएँ सुझाई गई? तो छह अवस्थाएँ सुझाई गई थी। क्वेश्चन नंबर नवासी है, वुड की घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन में सहायता अनुदान प्रणाली की घोषणा किस प्रकार के विद्यालयों के लिए की गई थी? तो ये विद्यालय थे उपयुक्त सभी, सिर्फ मिशनरी, सिर्फ कंपनी, सिर्फ विदेशी, उपयुक्त सभी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, अंग्रेजी शासन के खिलाफ पहला सत्याग्रह आंदोलन किसने आरंभ किया? ये किए थे महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण से। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, सांस्कृतिक पिछड़ापन शब्द का प्रयोग किया है। तो ये प्रयोग किया है आगवर्ण ने। क्वेश्चन नंबर बानवे है, कौन सा विचलन का सर्वाधिक विश्वसनीय माप है? तो वह है मानक विचलन। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, निम्नलिखित प्रदत्तों की माध्यिका क्या होगी? इसकी माध्यिका होगी पाँच दशमलव आठ तीन। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, रोरसा का प्रक्षेपी परीक्षण किसके मापन हेतु अभिकल्पित है? तो ये अभिकल्पित है अचेत प्रयोजन के। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? इसके प्रतिपादक थे वोल्फगैंग कोहलर। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा दर्शन वैज्ञानिक प्रगति को समर्थन देता है? तो ये समर्थन देता है यथार्थवाद। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, मनोविश्लेषण विधि का प्रतिपादन किसने किया? तो ये प्रतिपादन किया गया था सिगमंड फ्रायड के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, प्रयोजनवादी शिक्षा का केंद्र बिंदु है। तो इसका केंद्र बिंदु क्या है? तो वह है बालक। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, निम्नलिखित में से क्या वैदिक शिक्षा की विशेषता नहीं है? तो प्रकृति के अनुसार बालक के विकास ये जो है वैदिक शिक्षा की विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सौ है, दो चरों एक्स और वाई के सार्थक धनात्मक सहसंबंध है, इसका अर्थ है, तो इसका अर्थ है एक्स तथा वाई एक ही दिशा में एक साथ परिवर्तित होते हैं। क्वेश्चन नंबर 101 है, व्यवहारवाद के पिता कौन हैं? तो व्यवहारवाद के पिता हैं J B Watson. Question number 102 है, सहसंबंध गुणांक प्रोडक्ट्स मोमेंट विधि का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका प्रतिपादन किया गया था पियर्सन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 103 है, गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक है रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन नंबर 104 है, कोठारी कमीशन की रिपोर्ट का शीर्षक था, तो कोठारी कमीशन की रिपोर्ट का शीर्षक कौन था? तो शिक्षा और राष्ट्रीय विकास। क्वेश्चन नंबर 105 है, ऋणात्मक शिक्षा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये संबंधित है प्रकृतिवाद से। क्वेश्चन नंबर 106 है, बुद्धि के बहुतत्व तत्वीय सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका प्रतिपादन किया गया था किसके द्वारा? ई एल थार्नडाइक के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 160 है, सात नंबर, राष्ट्रीय योजना समिति का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन किया गया था 1938 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 108 है, दर्शन शिक्षा का समान सिद्धांत ही है, यह किसने कहा था? तो ये कहा था डीवी ने। क्वेश्चन नंबर 109 है, मानवीकृत परीक्षण की दो अत्यधिक आवश्यक विशेषताएं हैं, तो वह है विश्वसनीयता एवं वैधता। क्वेश्चन नंबर 110 है, थार्नडाइक का अधिगम सिद्धांत जाना जाता है, तो ये जाना जाता है सहचार्यवाद। क्वेश्चन नंबर 111 है, बालक का विकास निम्न में से किसका परिणाम है? तो ये परिणाम उपयुक्त सभी होगा इसमें आंसर। क्वेश्चन नंबर 112 है, दी प्रोसेस ऑफ education के लेखक कौन हैं? तो इसके हैं ब्रूनर। क्वेश्चन नंबर 113 है, विकास के परिस्थितिकरण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया गया था किसके द्वारा? ब्रोनफ्रेनबेन्नर द्वारा। क्वेश्चन नंबर 114 है, वर्गीकृत आंकड़ों से लंबी विधि से माध्य निकालने का सूत्र है, तो इसका सूत्र है डी हो जाएगा इसमें आंसर। क्वेश्चन नंबर 115 है, विद्यालय समाज का समरूप है किसने कहा था? तो ये कहा था डीबी ने। क्वेश्चन नंबर 116 है, शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन इस मान्यता पर आधारित है कि, इसमें देखिए उपयुक्त सभी आंसर डी वाला सही होगा। क्वेश्चन नंबर 117 है, the moral judgement of the child पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं जीन पियाजे। क्वेश्चन नंबर 118 है, एक अध्यापक ने विद्यार्थियों को थीमेटिक ऑपरेशन टेस्ट दिया ताकि उनकी निम्न मापन किया जा सके। किसकी? व्यक्तित्व की। क्वेश्चन नंबर 119 है, शेरशाह सूरी किस स्थान के छात्र रहे? तो ये छात्र रहे थे कहाँ के? जौनपुर के। क्वेश्चन नंबर 120 है, विद्यार्थी ने मनोविज्ञान की परीक्षा में 70 अंक तथा गणित में 50 अंक प्राप्त किए। इन अंकों को निम्न में से किसमें परिवर्तित करके तुलना की जा सकती है? तो मानक प्राप्तांक में। क्वेश्चन नंबर 121 है, शिक्षा को मनुष्य एवं समाज का निर्माण करना चाहिए, यह कथन किसने दिया था? ये दिया था स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर 122 है, स्पेयर्समैन का सिद्धांत माना जाता है। स्पेयर्समैन का सिद्धांत मानता है कि बुद्धि में, बुद्धि में क्या एक समान और कई विशिष्ट मानसिक कारक होते हैं। क्वेश्चन नंबर 123, अरबिंदो के शैक्षिक चिंतन का समग्र शिक्षा क्यों कहा जाता है? इसमें डी वाला ऑप्शन सही होगा, क्योंकि भारतीय तथा पाश्चात्य चिंतन को एकीकृत करता है। क्वेश्चन नंबर 124 है, प्रकृतिवाद ने किस शिक्षण सिद्धांत को जन्म दिया है? तो यह है खोज विधि को। क्वेश्चन नंबर 125 है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित अस्तित्ववादी विचारकों में से किसने ईश्वर की अवधारणा को स्वीकार किया था? तो ये स्वीकार किया था किर्कगार्ड। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए जो शिक्षा शास्त्र पीजीटी 2021 का साल पेपर है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।